Hello everyone, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग Modern History के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस कर रहे थे। इसके पहले की वीडियो में हमने डेढ़ सौ प्रश्नों को किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ चैनल पर जाके देख सकते हैं। दोस्तों, इस पीडीएफ में साढ़े छः सौ से अधिक प्रश्न शामिल हैं, तो इसको हम लोग तीन चार वीडियो में कवर करेंगे। तो इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, ये सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट यानी भारत शासन अधिनियम 1935 किस पर आधारित था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, साइमन कमीशन पर। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। साइमन कमीशन की बात करते हैं, इसका गठन कब हुआ था साइमन कमीशन का? तो नवंबर 1927, नवंबर 1927 में इसका गठन किया गया था। और ये भारत कब आया था? तो तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को साइमन कमीशन भारत आया था। गठन पूछा जाए तो नवंबर 1927 और भारत कब आया था? तो 3 फरवरी 1928 को यह भारत आया था। इसमें कितने सदस्य थे? तो इसमें सात सदस्य थे। सभी क्या थे? सभी इसमें अंग्रेज थे, इसमें एक भी भारतीय शामिल नहीं था। इसलिए इसे श्वेत कमीशन कहा गया और इसीलिए इसका विरोध किया गया था। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 इसी पर आधारित था। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की बात कर लेते हैं। इसके द्वारा क्या किया गया था? तो इसके द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त कर दिया गया था। और कहाँ लागू किया गया था? तो केंद्र में। केंद्र में द्वैध शासन को कब लागू किया गया था ये ध्यान रखिएगा। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा इसे लागू किया गया था। ठीक है, और क्या किया गया था? तो प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा। ठीक, नेक्स्ट है, 1921 में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेज किसके द्वारा आरंभ किया गया था? 1921 में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेज किसके द्वारा आरंभ किया गया था? इसका उद्घाटन किसने किया था? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ड्यूक ऑफ कैनॉट ने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और नरेंद्र मंडल के पहले चांसलर कौन थे? तो बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह। बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह इसके पहले चांसलर थे। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट, किस चार्टर एक्ट से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त हुआ? इंपॉर्टेंट है, किस चार्टर एक्ट से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहीं पे हम बात करते हैं चार्टर एक्ट 1813 की। तो चार्टर एक्ट 1813 के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया था। यह ध्यान रखिएगा, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को किसके द्वारा समाप्त किया गया था? तो चार्टर एक्ट 1813 के द्वारा। लेकिन ध्यान रखिएगा, चाय अफीम, चाय अफीम और चीन के व्यापार को बरकरार रखा गया था। और इनको कब समाप्त किया गया? तो इसको जो है चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा समाप्त किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय की स्थापना पहले की गई थी? इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय की स्थापना पहले की गई थी? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बॉम्बे यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की बात करें, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1916 में इसकी स्थापना हुई थी। बॉम्बे विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना 1875 में हुई थी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ सत्तासी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैंने बताया था कि जो वुड डिस्पैच आया था, वुड डिस्पैच कब आया था? तो अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच आया था और इसके द्वारा तीन विश्वविद्यालय की स्थापना की बात कही गई थी। कौन कौन से विश्वविद्यालय थे वो? कलकत्ता विश्वविद्यालय, बंबई विश्वविद्यालय और मद्रास विश्वविद्यालय। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। इसलिए ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी क्या था? पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी क्या था? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नियामक अधिनियम। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नियामक अधिनियम यानी रेगुलेटिंग एक्ट था। देखिए इसके द्वारा क्या किया गया था? तो इसके द्वारा सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए इसे लाया गया था। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, परिसंघ बनाने का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? परिसंघ बनाने का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नेहरू रिपोर्ट 1928। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेहरू रिपोर्ट कब आई थी? तो 1928 में नेहरू रिपोर्ट आई थी। ठीक है, ऑप्शन डी। और इसके तहत जो है भारत को डोमिनियन स्टेट या अधिराज्य का दर्जा देने की बात कही गई थी।
नेक्स्ट है, ब्रिटिश शासन के दौरान तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत करने वाला कौन था? मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत करने वाला कौन था? तो option C Thomas Munro. Option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? तो 1820 में हुई थी। किसने किया था? तो थॉमस मुनरो ने किया था। अगर हम बात करें रैयतवाड़ी के जन्मदाता की तो किसे माना जाता है? तो थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड को रैयतवाड़ी का जन्मदाता माना जाता है। और रैयतवाड़ी प्रणाली भारत में कितने प्रतिशत भाग पर लागू था ये? तो इक्यावन प्रतिशत पर लागू था। ठीक है, इक्यावन प्रतिशत भाग पर यह लागू था, जो कि क्या था? सर्वाधिक था। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए, इंपॉर्टेंट है ये, शिक्षा से संबंधित जो है सारे कमीशन है। हंटर कमीशन की बात करते हैं, ये कब आया था? तो अठारह सौ बयासी, हंटर कमीशन अठारह सौ बयासी। वर्धा स्कीम कब आई थी? तो उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस वर्धा स्कीम। यूनिवर्सिटी एक्ट यानी विश्वविद्यालय अधिनियम कब आया था? तो उन्नीस सौ चार में विश्वविद्यालय अधिनियम आया था। राधा कृष्णन कमीशन ये कब आया था? तो उन्नीस सौ अड़तालीस में इसका गठन किया गया था। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, माउंटबेटन प्लान जून उन्नीस सौ सैंतालीस ने निम्नलिखित में से किस प्रांत में जनमत संग्रह प्रदान किया था? माउंटबेटन प्लान जून उन्नीस सौ सैंतालीस ने निम्नलिखित में से किस प्रांत को जनमत संग्रह प्रदान किया था? तो ऑप्शन डी उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत। माउंटबेटन प्लान क्या था? तो तीन जून को माउंटबेटन ने भारत के विभाजन के साथ सत्ता हस्तांतरण की एक योजना प्रस्तुत की थी, जिसे माउंटबेटन योजना कहा जाता है। इसे ही तीन जून की योजना भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन व्यपगत के सिद्धांत के आधार पर नहीं हड़पा गया था? निम्नलिखित में से कौन व्यपगत के सिद्धांत यानी हड़प नीति, हड़प नीति के आधार पर नहीं हड़पा गया था, कौन सा? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैसूर। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हड़प सिद्धांत के आधार पर सबसे पहले किसका विलय किया गया था? तो सतारा का विलय किया गया था सबसे पहले। ये पूछा जाता है कब किया गया था इसका विलय, तो अठारह सौ अड़तालीस में सबसे पहले। उसके बाद किसका? तो जैतपुर और संबलपुर का किया गया था, कब? अठारह सौ उनचास में किया गया था। और झांसी की बात करते हैं, झांसी का विलय कब किया गया था हड़प नीति के तहत? तो ये भी ध्यान रखिएगा अठारह सौ तिरपन में इसका विलय किया गया था। ठीक है, और सबसे पहले किसका? तो सतारा का अठारह सौ अड़तालीस में। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसने शुरू किया था? सभी को पता होगा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसने शुरू किया था? तो सिपाहियों ने किया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सिपाहियों ने, चर्बीयुक्त कारतूस के विरोध में, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट, सन अठारह सौ सत्तावन के निम्न नेताओं में से किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया? अठारह सौ सत्तावन के निम्न नेताओं में से किसने सबसे पहले बलिदान दिया था? तो किसने दिया था? मंगल पांडे ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मंगल पांडे। अगर हम बात करते हैं मंगल पांडे को फांसी कब हुई थी, तो आठ अप्रैल, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी हुई थी। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रशासनिक परिणाम शक्ति का अंतरण था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रशासनिक परिणाम क्या था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश सम्राट को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के बाद क्या हुआ था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार को समाप्त कर दिया गया था और भारत की सत्ता किसके हाथ में चली गई थी? तो ब्रिटिश सम्राट के। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों का विश्लेषण करते हुए अंग्रेजों तथा मुसलमानों के बीच मेल मिलाप की वकालत की? निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों का विश्लेषण करते हुए अंग्रेजों तथा मुसलमानों के बीच मेल मिलाप की वकालत किसने किया था? तो सर सैयद अहमद खान ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सर सैयद अहमद खान। नेक्स्ट, निम्न ब्रिटिश व्यक्तियों में से किसने स्वीकार किया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्न ब्रिटिश व्यक्तियों में से किसने स्वीकार किया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था? ये किसने स्वीकार किया था? तो डिजरैली ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डिजरैली। नेक्स्ट, मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बैरकपुर में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मंगल पांडे चौंतीसवीं रेजिमेंट बैरकपुर के सिपाही थे। इन्होंने किसकी हत्या की थी? तो लेफ्टिनेंट बाग एवं मेजर सार्जेंट की इन्होंने हत्या की थी। कब किया था? तो उनतीस मार्च, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को लेफ्टिनेंट बाग एवं मेजर सार्जेंट की उन्होंने हत्या की थी। और इनको फांसी कब दी गई थी? तो आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इनको फांसी दी गई थी। इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने लखनऊ में सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था। इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ से किसने किया था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बेगम हजरत महल ने। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तात्या टोपे ने कहाँ से किया था? तो कानपुर से किया था। ठीक है, तात्या टोपे ने कानपुर से किया था। कुंवर सिंह ने कहाँ से किया था? तो बिहार से किया था। रानी लक्ष्मीबाई ने कहाँ से किया था? तो झांसी से किया था। इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, नाना साहेब का दूसरा नाम क्या था? नाना साहेब का दूसरा नाम क्या था? तो धोंडू पंत था। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, धोंडू पंत, ऑप्शन बी। नाना साहब ने अठारह सौ सत्तावन का नेतृत्व कहाँ से किया था? तो कानपुर से किया था। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह निम्नलिखित स्थानों पर हुआ था, उनका सही क्रम बताइए। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह निम्नलिखित स्थानों पर हुआ था, उनका सही क्रम बताइए। तो सबसे पहले कहाँ पे? तो बैरकपुर में, उसके बाद कहाँ पे? तो मेरठ में। बैरकपुर, फिर आपका मेरठ हो जाएगा, फिर दिल्ली, फिर क्या आपका झांसी। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बैरकपुर, उसके बाद आपका मेरठ दस मई को, उसके बाद दिल्ली बारह मई, उसके बाद आपका जून अठारह सौ सत्तावन झांसी। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित जनगण मन सबसे पहले जनवरी उन्नीस सौ बारह में किस शीर्षक से प्रकाशित हुआ था? रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गान जनगण मन सबसे पहले जनवरी उन्नीस सौ बारह में किस शीर्षक से प्रकाशित हुआ था? तो ऑप्शन सी भारत विधाता। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अठारह सौ सतहत्तर के इंपीरियल दरबार में हाथ से काती हुई रुई से बने कपड़े पहनकर कौन गया था? ये सब मैं पढ़ा चुका हूं। अठारह सौ सतहत्तर के इंपीरियल दरबार में हाथ से काती हुई रुई से बने कपड़े पहनकर कौन गया था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गणेश वासुदेव जोशी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था। स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था किसके विरोध में? तो ऑप्शन ए बंगाल विभाजन के विरोध में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल विभाजन की बात करते हैं तो इसकी घोषणा कब हुई थी? तो 20 जुलाई, कहीं कहीं आपको 19 मिलेगा, तो 20 जुलाई 1905 को इसकी घोषणा हुई थी। और ये प्रभावी कब हुई थी बंगाल विभाजन? तो 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर 1905 को यह प्रभावी हुआ था। और इसके विरोध में कौन सा आंदोलन चला था? तो इसके विरोध में सात अगस्त, 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। इसको भी ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, कांग्रेस का 1906 का अधिवेशन जिसमें स्वराज को लक्ष्य घोषित किया गया था, कहां पर हुआ था? इंपॉर्टेंट है। कांग्रेस का 1906 का अधिवेशन जिसमें स्वराज को लक्ष्य घोषित किया गया था, कहां पर हुआ था? तो ऑप्शन बी कलकत्ता में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने। ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी। ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है कि कांग्रेस के मंच पर सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने किया था। कब किया था? तो 1906 कलकत्ता अधिवेशन में। अगर वैसे पूछा जाए स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था सबसे पहले, तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जनक किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ओ ह्यूम को। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 में। इसकी पहली बैठक कब हुई थी? ध्यान रखिएगा 28 दिसंबर 1885 को इसकी पहली बैठक हुई थी बंबई में। और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी इसके पहले अध्यक्ष थे। और महासचिव कौन थे? तो ए ओ ह्यूम। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन था जिसे ब्रिटिश संसद के लिए चुना गया था? इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से वह प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन था जिसे ब्रिटिश संसद के लिए चुना गया था? तो option A Dadabhai Naoroji. Option A इसका करेक्ट आंसर है। कब चुने गए थे? तो अठारह सौ बानवे में। यह भी प्रश्न पूछा जाता है किस पार्टी से चुने गए थे? तो लिबरल पार्टी से। ठीक है, लिबरल पार्टी से चुने गए थे। नेक्स्ट है, मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा किसने कहा था? मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा किसने कहा था? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दिया था? तो महात्मा गांधी जी ने दिया था। ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो option A Shrimati Annie Besant. Option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। इन्होंने अध्यक्षता कब किया था? तो 1917 कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने किया था और ये कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी। अगर पूछा जाए कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो सरोजिनी नायडू थी। और सरोजिनी नायडू ने कब अध्यक्षता की थी? तो 1925 के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने किया था। ठीक है, 1925 कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता सरोजिनी नायडू ने किया था और ये पहली भारतीय महिला थी। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला महासचिव था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले महासचिव कौन थे? तो option B A O Hume. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पहले अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी पहले अध्यक्ष थे। अच्छा, कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन उस समय वायसराय था।
नेक्स्ट, 1905 में बंगाल प्रांत को दो भागों में बांटा था। 1905 में बंगाल को दो भागों में किसने बांटा था, यानी बंगाल विभाजन किसने किया था? तो ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक दूसरे के निकट आ गए थे। इंपॉर्टेंट है, 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक दूसरे के निकट आ गए थे। कहाँ पे? तो ऑप्शन सी लखनऊ में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसे लखनऊ समझौता के नाम से जाना जाता है। अच्छा, 1916 में लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? ये ध्यान रखिएगा, अंबिका चरण मजूमदार ने। ठीक है, अंबिका चरण मजूमदार। नेक्स्ट, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? सभी को पता होगा, ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, एक पॉइंट ध्यान रखिएगा कि दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस की अध्यक्षता कितनी बार की है? तो इन्होंने तीन बार किया था। ठीक है, पहली बार कब किया था? तो अठारह सौ छियासी कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता, फिर उसके बाद अठारह सौ तिरानवे में दूसरी बार, फिर उन्नीस सौ छह तीसरी बार, तीन बार इन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, गरम दल और नरम दल के बीच मतभेद कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में खुलकर सामने आया, जो हुआ था वर्ष, यानी कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? तो 1907 में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 1907 में कांग्रेस का विभाजन हो गया था, किसमें? गरम दल में और नरम दल में। ठीक है, ऑप्शन सी। एक प्रश्न और पूछा जाता है कि 1907 सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो रास बिहारी घोष ने की थी। ठीक है, रास बिहारी घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका संबंध गदर पार्टी से नहीं था? किसका संबंध गदर पार्टी से नहीं था? तो ऑप्शन बी बाबा गुरदीत सिंह। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गदर पार्टी की बात करते हैं, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1913 में इसकी स्थापना हुई थी। कहाँ पे? तो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में इसकी स्थापना हुई थी। किसने किया था? तो लाला हरदयाल ने किया था। और इसके पहले अध्यक्ष ध्यान रखिएगा, इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? तो सोहन सिंह भाकना इसके पहले अध्यक्ष थे। ठीक है, नेक्स्ट है, दादा भाई नौरोजी के अनुसार स्वराज का अर्थ था। दादा भाई नौरोजी के अनुसार स्वराज का अर्थ क्या था? तो ऑप्शन सी आर्थिक स्वतंत्रता। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का ऐतिहासिक मिलन हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का ऐतिहासिक मिलन हुआ था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, लखनऊ अधिवेशन में। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसे लखनऊ समझौता के नाम से भी जाना जाता है। एक प्रश्न पूछा जाता है कि लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर किसने किया था? तो बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक और मोहम्मद अली जिन्ना ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, और लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो अंबिका चरण मजूमदार ने। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो option B W C Banerjee, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पहला अधिवेशन कब हुआ था? तो 28 दिसंबर, 28 दिसंबर 1885 को इसकी पहली बैठक हुई थी। कहाँ पे? तो बंबई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी पहली बैठक हुई थी। और पहली बैठक के अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। अच्छा, इसमें कितने लोगों ने भाग लिया था? तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने इसमें भाग लिया था। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? Option A George Yule, option A इसका राइट आंसर है। इन्होंने अध्यक्षता कब की थी? तो अठारह सौ अट्ठासी इलाहाबाद की अध्यक्षता किसने किया था? तो जॉर्ज यूल ने किया था। ठीक है, इलाहाबाद की अध्यक्षता इन्होंने किया था और ये पहले अंग्रेज थे। नेक्स्ट, कुओ कुओ मिटेंग क्या था? कुओ मिटेंग क्या था? तो ऑप्शन डी चीन में एक राष्ट्रवादी पार्टी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, लखनऊ समझौता किनके मध्य हुआ था? लखनऊ समझौता किनके मध्य हुआ था? तो ऑप्शन बी हिंदुओं तथा मुसलमानों के बीच विधानसभाओं के स्थानों के बंटवारे के बारे में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? अभी मैंने बताया बंबई में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंबई में कहाँ पे? तो बंबई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी पहली बैठक हुई थी 28 दिसंबर को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? स्वशासन आंदोलन यानी होम रूल, होम रूल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर, एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने इसकी शुरुआत की थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा था? भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा था? इंपॉर्टेंट है, तो option B Bengal Gazette. Option B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बंगाल गजट। इसके संपादक कौन थे? तो James Augustus Hicky, James Augustus Hicky जो है इसके संपादक थे। अच्छा, ये अंग्रेजी में था, ये ध्यान रखिएगा, ये अंग्रेजी में था। ठीक है, अगर पूछा जाए कि भारत का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था, तो उदंत मार्तंड। ठीक है, उदंत मार्तंड ये पहला हिंदी समाचार पत्र था और इसके संपादक कौन थे? तो पंडित जुगल किशोर। नेक्स्ट है, सन 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? तो अमृतसर में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कब हुआ था? तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल 1919 को यह हुआ था। अब की बार पूछा गया था किस दिन हुआ था, तो वैसाखी के दिन हुआ था। ठीक है, वैसाखी के दिन। नेक्स्ट, भारत में गरम दली आंदोलन का पिता डैश को कहा जाता है। गरम दली आंदोलन का, का पिता किसे कहा जाता है? तो तिलक को, option D Bal Gangadhar Tilak, option D. Next, Champaran से आरंभ हुआ प्रथम सत्याग्रह डैश की खेती के विरुद्ध किया गया था। चंपारण से आरंभ हुआ प्रथम सत्याग्रह डैश की खेती के विरुद्ध किया गया था, तो नील की खेती, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और किसके विरुद्ध किया गया था? तो तीन कठिया प्रणाली के विरुद्ध, ठीक है, तीन कठिया प्रणाली के विरुद्ध यह हुआ था। और चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 में यह हुआ था, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, होम रूल लीग शुरू की थी। होम रूल लीग किसने शुरू किया था? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बीजी तिलक ने, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब किया था? 1916 में इसकी शुरुआत की थी। नेक्स्ट है, सन 1916 में कलकत्ता में होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? 1916 में कलकत्ता में होम रूल लीग की स्थापना किसने किया था? तो ध्यान रखिए कलकत्ता में किसी ने नहीं किया था। और 1916 में होम रूल लीग की स्थापना किसने किया था? तो 1916 में एनी बेसेंट ने कहाँ पे किया था? अड्यार मद्रास में किया था इसकी स्थापना। और लोकमान्य तिलक ने इसकी स्थापना कहाँ पे किया था? तो इन्होंने बेलगाम में इसकी घोषणा की थी और पूना से इसकी शुरुआत की थी, ठीक है। तो ये दो, दोनों ध्यान रखिएगा, कलकत्ता में किसी ने नहीं किया था, ठीक है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी का संपादक कौन था? केसरी के संपादक कौन थे? तो option C Lokmanya Tilak, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा, लोकमान्य तिलक। इनकी दो पत्रिकाएं ध्यान रखिएगा, एक आपका केसरी हो गया और दूसरा आपका है मराठा। जो आपका ये मराठा था ये किस भाषा में था ये भी पूछा जाता है, ये अंग्रेजी भाषा में था, ठीक है, अंग्रेजी में था। और ये जो केसरी था ये मराठी भाषा में था, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि दी गई थी। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि कब दी गई थी ये ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, होम रूल आंदोलन के दौरान। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर ऑप्शन में दिया हो कि जब सरकार ने उन्हें रैंड हत्या मामले में दोषी बनाया था तब उन्हें लोकमान्य के नाम से जाना जाने लगा था, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। जब सरकार ने उन्हें रैंड हत्या मामले में दोषी बनाया था तो उन्हें लोकमान्य के नाम से जाना जाने लगा था, लेकिन जो है उसमें प्रसिद्धि कम मिली थी, तो ऑप्शन बी होम रूल आंदोलन के दौरान, ठीक है, ऑप्शन बी इसका इसलिए सही माना गया इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है, हरदयाल एक महान बुद्धिजीवी का संबंध था। लाला हरदयाल, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी गदर आंदोलन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई थी, कहाँ पे? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ पे था? तो San Francisco America, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने घोषित किया कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, सभी को पता होगा। किसने कहा था? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, 1908 में अंग्रेजों द्वारा कैद कर लिए जाने पर बाल गंगाधर तिलक को भेजा गया था। 1908 में अंग्रेजों द्वारा कैद कर लिए जाने पर बाल गंगाधर तिलक को भेजा गया था कहाँ पे? तो मांडले जेल भेजा गया था, ऑप्शन डी मांडले। नेक्स्ट, अंग्रेजों द्वारा बंगाल विभाजन यानी बंग भंग कब रद्द किया गया था? बंगाल विभाजन को रद्द कब किया गया था? तो 1911 दिल्ली दरबार में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 1911 दिल्ली दरबार। अच्छा, 1911 के दिल्ली दरबार के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय उस समय वायसराय था, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निष्क्रिय प्रतिरोध सिद्धांत का प्रथम प्रवर्तक कौन था? निष्क्रिय प्रतिरोध सिद्धांत का प्रवर्तक कौन थे? तो option B Aurobindo Ghosh, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सब मैं पढ़ा चुका हूं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने गदर आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? गदर आंदोलन में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो लाला हरदयाल ने, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने गाड़ी पर बम फेंका था यह मानकर कि उसमें मुजफ्फरपुर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड बैठे थे? इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसने गाड़ी पर बम फेंका था यह मानकर कि उसमें मुजफ्फरपुर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड बैठे हैं? तो ऑप्शन सी खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसे मुजफ्फरपुर बमकांड के नाम से भी जाना जाता है। और ये कब हुआ था? तो तीस अप्रैल, तीस अप्रैल 1908 को यह हुआ था, ठीक है। और इसमें खुदीराम बोस को जो है फांसी हो गई थी और प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर लिया था। ये पूछा गया था आपकी बार, ठीक है, किसने आत, आत, आत्महत्या कर, की थी? तो प्रफुल्ल चाकी ने किया था। नेक्स्ट, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज के संस्थापक थे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आर्य समाज की स्थापना इन्होंने कब किया था? तो 1875 में। कहाँ पे किया था? तो बम्बई में इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करें तो इनकी पुस्तक आप लोग ध्यान रखिएगा, सत्यार्थ प्रकाश इनकी पुस्तक है और इन्होंने सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। नेक्स्ट है, गदर पार्टी के एक प्रमुख नेता थे गदर पार्टी के, तो option B Hardayal, option B. Next, Bal Pal तथा लाल अत्यंत प्रमुख नेता थे। लाल, बाल और पाल ये कौन से नेता थे? तो ये कांग्रेस पार्टी के थे और ये किस दल के थे? ये ये गरम दल के थे, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, प्रसिद्ध कविता सरफरोशी की तमन्ना निम्नलिखित में से किसने लिखी है? इंपॉर्टेंट है ये, सरफरोशी की तमन्ना निम्नलिखित में से किसने लिखी है?
तो ध्यान रखिएगा बिस्मिल अजीमाबादी ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग राम प्रसाद बिस्मिल मत लगाइएगा, इसमें कंफ्यूजन होता है। ध्यान रखिएगा option A Bismil Azimabadi, option A. दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। आप लोग लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आप लोगों के लिए वीडियो को ला पाते हैं। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, ठीक है दोस्तों। आपसे दो वीडियो आएगी तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दूसरी वीडियो शाम पाँच बजे आएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ऐतिहासिक लखनऊ समझौते के निर्माता तथा वियतनाम यानी मास्टरमाइंड होने के लिए हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत की उपाधि से किससे सम्मानित किया गया था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मोहम्मद अली जिन्ना को। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत मोहम्मद अली जिन्ना को किसने कहा था? तो सरोजनी नायडू ने किया कहा था। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, ठीक है, सरोजनी नायडू ने यह कहा था। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी बनाई थी। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने किया था? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। असहयोग आंदोलन के बाद इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी इसकी स्थापना? तो एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ तेईस को जो है स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, केसरी था, अभी मैंने बताया था केसरी क्या था, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक मराठी समाचार पत्र था, ठीक है। केसरी जो है आपका मराठी में था और जो मराठा था ये किस भाषा में था? ये अंग्रेजी भाषा में था। नेक्स्ट है, बाल गंगाधर तिलक किसे अपना राजनीतिक गुरु कहते हैं? बाल गंगाधर तिलक के राजनीतिक गुरु option D Dadabhai Naoroji. Option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में हुई थी। किसने किया था? आगा खां और सलीमुल्लाह खान ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट, मुस्लिम लीग ने अलग मुस्लिम राज्य का समर्थन किया था। मुस्लिम लीग ने अलग मुस्लिम राज्य का समर्थन कब किया था? तो ध्यान रखिएगा इसमें ये नहीं होगा, ऑप्शन डी होगा, उन्नीस सौ चालीस के लाहौर अधिवेशन में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ चालीस के लाहौर अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने है पाकिस्तान की मांग की थी। ऑप्शन डी होना चाहिए इसमें। नेक्स्ट है, अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो option D sir Syed Ahmad Khan ने। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सर सैयद अहमद खान। इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। अब बाद में यही आपका जो है उन्नीस सौ बीस में किसमें परिवर्तित हो गया? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में।
नेक्स्ट है, मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज बाद में बन गया, अभी मैंने बताया कि इसमें क्या बन गया था, ऑप्शन डी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, कब? 1920 में, option D. Next, all India Muslim League की स्थापना किसने की थी? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था? 1906 में, ऑप्शन सी आगा खान ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा आगा खान। नेक्स्ट है, सांप्रदायिक निर्वाचन वर्ग भारत में पहली बार किस वर्ष में आरंभ किया गया था? सांप्रदायिक निर्वाचन वर्ग भारत में पहली बार किस वर्ष आरंभ किया गया था? तो 1909 में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसे आप लोग किस नाम से जानते हैं? तो मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी इसे जाना जाता है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें पृथक निर्वाचक मंडल की बात कही गई थी। नेक्स्ट है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? सभी को पता होगा, ऑप्शन बी स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था। अच्छा, इन्होंने कौन सा आंदोलन चलाया था? तो शुद्धि आंदोलन और गोरक्षा आंदोलन इन्होंने चलाया था। ठीक है, शुद्धि आंदोलन और गोरक्षा आंदोलन। नेक्स्ट है, सर सैयद अहमद खान के विषय में क्या सत्य नहीं था? सर सैयद अहमद खान के विषय में पूछ रहा क्या सत्य नहीं था, तो ऑप्शन बी वह मुस्लिम लीग के एक नेता थे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये सही नहीं है। बाकी उन्होंने मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किया था, ये सही है। वह अलीगढ़ आंदोलन के एक जन्मदाता थे, बिल्कुल सही है। वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विरोध करते थे, ये भी सही है। ठीक है, नेक्स्ट है, अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? अभी पढ़ा, option D sir Syed Ahmad Khan, option D. Next, 1932 के सांप्रदायिक अवार्ड द्वारा किसे पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था? इंपॉर्टेंट है ये। 1932 के सांप्रदायिक अवार्ड द्वारा किसे पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था? तो ध्यान रखिएगा 1932 के सांप्रदायिक अवार्ड यानी जो सांप्रदायिक पंचाट आया था, इसके द्वारा जो है किसे पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था? तो हरिजनों को किया गया था, मुसलमानों को किया गया था, सिखों को भी किया गया था और ईसाइयों को भी किया था। इसमें सही सभी होना चाहिए। ठीक है, ये जो 1932 का सांप्रदायिक पंचाट आया था, इसके द्वारा क्या किया गया था? तो इसके द्वारा मुस्लिम, सिख, ईसाई को जो है निर्वा अलग निर्वाचक मंडल की बात कही गई थी। और पहली बार दलितों के लिए, इसमें ध्यान रखिएगा, पहली बार दलितों के लिए जो है पृथक निर्वाचक मंडल की इसमें बात कही गई थी। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा इसमें। ठीक है, तो इसमें सभी होना चाहिए। हरिजन यानी दलित भी हो गया, मुसलमानों के लिए भी बात कही गई थी इसमें, सिखों की बात की गई थी और ईसाइयों के लिए भी पृथक निर्वाचक मंडल की बात कही गई थी इसमें। ठीक है, नेक्स्ट है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी यानी भारत सेवक समाज, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है कि स्थापना किसने किया था? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था, ऑप्शन सी। कब किया था? तो इसकी स्थापना 1905 में इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 1916 में इसकी स्थापना हुई थी और किसने किया था? ऑप्शन बी मदन मोहन मालवीय ने, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से वे तीन लोग कौन हैं जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के विरुद्ध लड़े थे? वो तीन लोग कौन हैं जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के विरुद्ध लड़े थे? देखिए इसमें कुंवर सिंह तो इन्होंने बिहार से नेतृत्व किया था, तात्या टोपे ने कानपुर से किया था, नाना साहब ने भी कानपुर से किया था, ठीक है। मौलवी अहमदुल्ला इन्होंने कहाँ से किया था? इन्होंने भी फैजाबाद से किया था, ठीक है, फैजाबाद से किया था। तो देखिए चारों जो है संबंधित है, तो इसमें तीन ही दिया तो चारों होना चाहिए, ठीक है, इसलिए इसमें स्टार लगा है, इसमें सभी सही है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? Option A Badruddin Tyabji, option A इसका राइट आंसर है। इन्होंने अध्यक्षता कब किया था? तो इन्होंने अठारह सौ सत्तासी मद्रास अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी और ये पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट, बारदोली सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? बारदोली सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ऑप्शन सी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में बारदोली सत्याग्रह हुआ था। और बारदोली कहाँ पे है? गुजरात में है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन मध्यम मार्गी नहीं है? कौन मध्यम मार्गी नहीं है? तो ऑप्शन डी बाल गंगाधर तिलक, ये तो गरम दल के नेता थे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ब्रिटिश इंडिगो बागान मालिकों के अत्याचारों का वर्णन करने वाला प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण किसने लिखा था? ब्रिटिश इंडिगो बागान मालिकों के अत्याचारों का वर्णन करने वाला प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण किसने लिखा था? तो दीन बंधु मित्र ने लिखा था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नील दर्पण जो है किस पर आधारित था? तो ये नील विद्रोह पर आधारित था, ठीक है, नील विद्रोह। और नील विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ उनसठ साठ में आपका नील विद्रोह हुआ था। और इसके नेता कौन थे? तो दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है? किसे भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है? तो राजा राम मोहन राय को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने किसकी स्थापना किया था? अठारह सौ पंद्रह में आत्मीय सभा की स्थापना किया था। और अठारह सौ अट्ठाईस में किसकी स्थापना? ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने किया था। अच्छा, राजा राम मोहन राय को और राजा की उपाधि किसने दिया था? तो अकबर द्वितीय ने दिया था, ठीक है, अकबर द्वितीय ने उन्हें ने इन्हें राजा की उपाधि दी थी, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी जनजाति ताना भगत आंदोलन के साथ जुड़ी हुई थी? कौन सी जनजाति ताना भगत आंदोलन के साथ जुड़ी हुई थी? इंपॉर्टेंट है ये, उरांव जनजाति। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, उरांव जनजाति। ताना भगत आंदोलन कहाँ पे हुआ था? तो छोटा नागपुर पठार के क्षेत्र में यह हुआ था। और इसके प्रमुख नेता की बात करते हैं तो जतरा भगत, ठीक है, जतरा भगत और तुरिया भगत, जतरा भगत और तुरिया भगत इसके प्रमुख नेता थे, ठीक है। और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ उन्नीस, ठीक।
नेक्स्ट, इंडियन नेशनल कांग्रेस का बंटवारा मध्यम मार्गी और चरमपंथी वर्गों में किस वर्ष हुआ था? यानी मध्यम मार्गी उदार यानी नरम दल और गरम दल में किस वर्ष हुआ था? तो 1907 में हुआ था कांग्रेस का विभाजन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1907 में। ठीक, नेक्स्ट है, सूरत अधिवेशन में जिस समय दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी उस समय वायसराय कौन था? मैंने बताया ऑप्शन सी लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय उस समय वायसराय था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली राजधानी कब बनी थी? इसकी घोषणा 1911 दिल्ली दरबार में की गई थी और बनी कब थी? 1912 में बनी थी। नेक्स्ट है, वर्ष 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन में स्थापना किसने की? 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की स्थापना बर्लिन में किसने किया था? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा चंपक रमन पिल्ले ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के सैन्य विद्रोह के समय गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय गवर्नर जनरल कौन था? सभी को पता होगा लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कैनिंग के बारे में ध्यान रखिएगा, ये भारत का पहला वायसराय भी था। ठीक है, भारत का पहला वायसराय भी था ये। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ए ओ ह्यूम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए ओ ह्यूम के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है वह ऑर्निथोलॉजिस्ट था, वह भारतीय सिविल सेवा का सदस्य था, ये भी सही है, ये भी सही है। उसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किया था, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी, उसने कांग्रेस के वार्षिक सत्रों की दो बार अध्यक्षता की थी, ये गलत है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, भारतीय उपद्रव का पिता किन्हें कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, भारतीय उपद्रव का पिता यानी भारतीय अशांति का जनक किन्हें कहा जाता है? ऑप्शन बी बाल गंगाधर तिलक को, ऑप्शन बी। और ये किसने कहा था? तो वैलेंटाइन सिरोल ने कहा था। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना इंपॉर्टेंट है, किसने किया था? तो ऑप्शन डी विवेकानंद ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। कब किया था? तो अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में इसकी स्थापना। नेक्स्ट, वर्ष अठारह सौ पचासी में हुई भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम मीटिंग की अध्यक्षता किसने किया था? यानी पहले अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा डब्ल्यू सी बनर्जी। नेक्स्ट, बाल गंगाधर तिलक द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा अखबार शुरू किया गया था? तो मराठा और केसरी, इसमें केसरी है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने 19वीं शताब्दी में हिंदुत्व को पुनर्जीवित किया? 19वीं शताब्दी में हिंदुत्व को किसने पुनर्जीवित किया था? ऑप्शन बी स्वामी विवेकानंद ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष हम पढ़ चुके हैं इसके बारे में, ऑप्शन डी एनी बेसेंट थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और प्रथम भारतीय कौन थी? सरोजिनी नायडू। एनी बेसेंट ने अध्यक्षता कब किया था? तो उन्नीस सौ सत्रह कलकत्ता अधिवेशन की। ठीक है, नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? सभी को पता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचासी में। ऑप्शन ए किसने किया था? ए ओ ह्यूम ने किया था। उस समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। नेक्स्ट, कौन सा आईसीएस अधिकारी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ पचासी में गठन में शामिल रहा? तो option D A O Hume. Option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो बंबई में हुआ था। ऑप्शन डी बंबई में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एंग्लो मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना के लिए उत्तरदायी था? तो option A sir Syed Ahmad Khan ने इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचहत्तर में। बाद में यही उन्नीस सौ बीस में क्या बना? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? आर्य समाज के संस्थापक option C Swami Dayanand Saraswati. Option C इसका करेक्ट आंसर है। कब किया था? अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की थी बंबई में। बाद में इसका मुख्यालय अठारह सौ सतहत्तर में लाहौर में स्थापित हो गया था, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, सत्य शोधक सभा के संस्थापक महाराष्ट्र में कौन थे? सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने किया था? तो ज्योतिबा फुले ने किया था। ऑप्शन डी कब किया था? तो अठारह सौ तिहत्तर में। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। इनकी पुस्तक ध्यान रखिए आप लोग, गुलामगिरी। ठीक है, गुलामगिरी किसकी पुस्तक है? तो ज्योतिबा फुले की है। नेक्स्ट, इसके संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। राजा राम मोहन राय ने किसकी स्थापना? तो ब्रह्म समाज की स्थापना। ऑप्शन सी कब किया था? तो अठारह सौ अट्ठाईस में इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था और प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ सड़सठ में। नेक्स्ट है, चिटगांव शस्त्रागार पर धावा किसके नेतृत्व में बोला गया था? चटगांव शस्त्रागार पर धावा किसके नेतृत्व में बोला गया था? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य सेन। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूर्य सेन के नेतृत्व में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन्हें मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इन्हें मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है। और चटगांव शस्त्रागार छापा कब हुआ था ये? तो अठारह अप्रैल, अठारह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को यह हुआ था। ठीक है, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन संबंधी आंदोलन किसने की, किसने शुरुआत की? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन संबंधी आंदोलन को किसने शुरुआत की? Option B A O Hume. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन इस वर्ष हुआ था, तो अठारह सौ पचासी में इसका गठन हुआ था। ठीक है, अठारह सौ पचासी में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे भारत का बिस्मार्क कहा जाता है? भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन ए सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन को आंध्र के डेल्टा इलाकों में किस नाम से जाना जाता था? स्वदेशी आंदोलन को आंध्र प्रदेश के डेल्टा इलाकों में किस नाम से जाना जाता था? इंपॉर्टेंट है ये, पढ़ाया मैंने, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, वंदे मातरम आंदोलन के नाम से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत तो आपका 7 अगस्त 1905 को इसकी शुरुआत हुई थी बंगाल विभाजन के विरोध में। नेक्स्ट है, स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक कौन थे? टीआरई वन में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट है ये। स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक option D C Rajagopalachari. Option क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी राजगोपालाचारी। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, अरविंद घोष का नाम किस षड्यंत्र मामले से जुड़ा है? अरविंद घोष का नाम किस षड्यंत्र मामले से जुड़ा है? तो ऑप्शन डी अलीपुर षड्यंत्र मामला। कब हुआ था? 1908 में, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की? इंपॉर्टेंट है, शारदा सदन स्कूल की स्थापना भारतीय विधवाओं के लिए किसने किया था? तो पंडिता रमाबाई ने किया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पंडिता रमाबाई। कब किया था? तो अठारह सौ नवासी में। नेक्स्ट है, दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन यानी धन निष्कासन का सिद्धांत को किस पुस्तक में वर्णित किया था? सभी को पता होगा, option A poverty and un British rule in India. Option A धन निष्कासन का सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया था? तो दादा भाई नौरोजी ने दिया था। किस पुस्तक में? Poverty and un British rule in India में। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय भारत के वायसराय कौन थे? पढ़ चुके हैं, option C Lord Dufferin. Next, किस सेवानिवृत्त ब्रिटिश अफसर ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में अहम भूमिका निभाई थी? तो ए ओ ह्यूम ने, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, 1815 में आयोजित कलकत्ता की पहली आत्मीय सभा के संस्थापक कौन थे? 1815 में आयोजित कलकत्ता की पहली आत्मीय सभा यानी दार्शनिक चर्चा वृत्त के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय, ऑप्शन ए। भारतीय राष्ट्रीय सेना का संस्थापक कौन था? भारतीय राष्ट्रीय सेना के संस्थापक कौन थे? यानी भारतीय राष्ट्रीय सेना यानी आजाद हिंद फौज, आजाद हिंद फौज की स्थापना किसने किया था? तो कैप्टन मोहन सिंह ने किया था, ठीक है, कैप्टन मोहन सिंह ने किया था। इसमें दिया सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, तो मान सकते हैं इसको, लेकिन स्थापना मोहन सिंह ने किया था। अगर ऑप्शन मोहन सिंह है वो लगाएंगे आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट, थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो मैडम ब्लावत्स्की, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। इसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में। नेक्स्ट है, एकमात्र वायसराय कौन थे जिनकी भारत में हत्या हुई थी? एकमात्र वायसराय कौन थे जिनकी भारत में हत्या हुई थी? तो लॉर्ड मेयो, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड मेयो, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लॉर्ड मेयो की हत्या किसने किया था? तो शेर अली ने किया था।
नेक्स्ट है, सरोजिनी नायडू ने किसे हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? सरोजिनी नायडू ने किसे हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? तो ऑप्शन ए मोहम्मद अली जिन्ना को, और ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा मोहम्मद अली जिन्ना को। नेक्स्ट, भारत में स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? भारत में स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? तो ऑप्शन सी 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध में, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, धरती सभी के लालच के लिए नहीं बल्कि सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध कराती है, यह कथन किसने कहा था? धरती सभी के लिए लालच के लिए नहीं बल्कि सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध कराती है, यह किसने कहा था? महात्मा गांधी जी ने क्या कहा था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो समूहों गर्म दल और नरम दल में अच्छे संबंध किस समझौते में हुए थे? लखनऊ समझौते में, ऑप्शन बी। लखनऊ समझौता कब हुआ था? 1916 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे, option D Gopal Krishna Gokhale. Next, Kakori षड्यंत्र के तहत काकोरी और लखनऊ के बीच में ट्रेन में डकैती हुई थी। काकोरी षड्यंत्र केस के तहत, षड्यंत्र के तहत काकोरी और लखनऊ के बीच में ट्रेन डकैती कब हुई थी? तो 1925 में, ऑप्शन सी। अगर हम बात करें कौन से दिन, तो 9 अगस्त, 9 अगस्त 1925 को जो है काकोरी षड्यंत्र हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, 1880 के दशक के प्रारंभ में आर्य महिला समाज की स्थापना इनमें से किसने किया था? आर्य महिला समाज की स्थापना पंडिता रमाबाई ने किया था, option D Pandita Ramabai. Next, Simon commission किस वर्ष में भारत आया था? बता चुका हूं पहले प्रश्न में, ऑप्शन सी, ठीक है, तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को यह भारत आया था। गठन कब हुआ था? तो इसका गठन 8 नवंबर 1927 को गठ, इसका गठन हुआ था। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था? तात्कालिक कारण ऑप्शन बी नई एनफील्ड राइफल में चर्बी लगाई गोलियों का उपयोग, ये तात्कालिक कारण था, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला विभाजन कब हुआ था? 1907 में हुआ था। कौन सा अधिवेशन था? तो सूरत अधिवेशन था, ऑप्शन सी। इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो रास बिहारी घोष ने, रास बिहारी घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? देखिए इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? अब की बार पूछा गया था तो हसरत मोहानी ने दिया था, ये ध्यान रखिए किसने दिया था? हसरत मोहानी ने दिया था। और इसको प्रसिद्ध किसने किया था? तो भगत सिंह ने किया था, इसलिए कई सारे एग्जाम में जो है इसको भगत सिंह माना जाता है, लेकिन ध्यान रखिएगा BPSC इसको क्या मानती है? हसरत मोहानी मानती है, ठीक है। तो आप लोग हसरत मोहानी लगाइएगा, ठीक है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने? हसरत मोहानी ने दिया था। नेक्स्ट, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन बी स्वामी दयानंद सरस्वती, इसकी स्थापना 1875 बंबई में।
नेक्स्ट, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? Option B sir William Jones ने। Option B sir William Jones. Next, पश्चिमी शिक्षा का श्री गणेश किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा किया गया? पश्चिमी शिक्षा का श्री गणेश किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा किया गया था? ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय ने किया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी शिक्षा यानी अंग्रेजी शिक्षा। नेक्स्ट है, 1904 में क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था के रूप में अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? अभिनव भारत की स्थापना इंपॉर्टेंट है, किसने किया था? तो वी डी सावरकर ने किया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, वी डी सावरकर। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने प्रदान की? इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने प्रदान किया था? तो वी डी सावरकर ने, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, की अग्रगामी संस्था थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अग्रगामी संस्था कौन सी थी? तो इंडियन एसोसिएशन यानी भारत संघ। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना किसने किया था? तो अठारह सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इसकी स्थापना की थी। बाद में इसका विलय किसमें हो गया था? तो कांग्रेस में हो गया था। नेक्स्ट, शांतिपूर्ण प्रतिरोध यानी सत्याग्रह का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? शांतिपूर्ण प्रतिरोध, तो option B, option B Aurobindo Ghosh. Next है, भारत की थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो एनी बेसेंट ने किया था, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, वर्ष अठारह सौ सत्तर में भारतीय सुधार संघ के संस्थापक कौन थे? अठारह सौ सत्तर में भारतीय सुधार संघ के संस्थापक कौन थे? तो Keshav Chandra Sen, option B Keshav Chandra Sen. Next बढ़ते हैं, कामागाटा मारू क्या था? कामागाटा मारू क्या था? तो ये एक जहाज था, ठीक है, जापानी जहाज था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, कामागाटा मारू प्रकरण कब कब हुआ था? प्रकरण उन्नीस सौ चौदह में हुआ था, ठीक है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ चौदह में हुआ था कामागाटा मारू प्रकरण। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत में सामाजिक और धार्मिक सुधार में सक्रियता से नहीं जुड़े थे? कौन जो है भारतीय सामाजिक और धार्मिक सुधार में सक्रियता से नहीं जुड़े थे? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर और ज्योतिबा फुले ये सब जुड़े थे। नेक्स्ट है, वुड डिस्पैच किसके बारे में था? वुड डिस्पैच कब आया था? तो ये आपका अठारह सौ चौवन में आया था। और किससे संबंधित था ये? तो शिक्षा से संबंधित था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, शिक्षा। नेक्स्ट, दलित और पिछड़े वर्गों के सुधारक कौन थे? दलित और पिछड़े वर्गों के सुधारक कौन थे? तो option D doctor Bhimrao Ambedkar ji, option C. Next, British House of Commons के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? पढ़ चुके हैं, दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन सी। अठारह सौ बानवे में ये चुने गए थे। किस पार्टी से? तो लिबरल पार्टी से।
नेक्स्ट, खुदीराम बोस ने मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किस वर्ष किया गया आ, किया था? तो ऑप्शन सी 1908 में किया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1908। और खुदीराम बोस को इसमें फांसी हो गई थी और प्रफुल्ल चाकी जो है इसमें आत्महत्या कर लिया था इन्होंने। ठीक है, नेक्स्ट है, पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया था? पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन डी लाला लाजपत राय को। ऑप्शन डी लाला लाजपत राय। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। Option B. Next, ICS में चयनित होने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो आईसीएस में चयनित होने वाले पहले भारतीय सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। Option D. Next, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुने गए प्रथम व्यक्ति कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुने जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो ऑप्शन डी आचार्य विनोबा भावे थे। ऑप्शन डी आचार्य विनोबा भावे पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही थे। अगर बात करते हैं दूसरे कौन थे? दूसरे जवाहरलाल नेहरू दूसरे थे। और तीसरे कौन थे? तो तीसरे व्यक्तिगत सत्याग्रही ब्रह्मदत्त थे। ठीक है, ये पूछा गया है। नेक्स्ट, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन डैश में किया गया था। <clears throat> Akhil Bharatiya किसान सभा का गठन कब किया गया था? तो 1936 में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1936। अच्छा, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती इसके पहले अध्यक्ष थे। नेक्स्ट, बंगाल में सामाजिक धार्मिक सुधारों में अग्रणी आत्मीय सभा की शुरुआत किसने किया था? आत्मीय सभा option C Raja Ram Mohan Roy, option C. Next, Mahatma Gandhi के बंदी होने के बाद नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी के बंदी होने के बाद नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो अब्बास तैयब जी ने किया था। Option C Abbas Tyabji, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> नमक सत्याग्रह, अगर हम बात करते हैं दांडी मार्च की, दांडी मार्च की शुरुआत कब हुई थी? तो 12 मार्च, 12 मार्च 1930 को यह शुरू हुआ था साबरमती से और 6 अप्रैल 1930 तक यह चला था। ठीक है, 6 अप्रैल 1930 तक। नेक्स्ट, स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? Narendra Dutt, option B Narendra Dutt. Next, Bardoli Satyagraha का नेतृत्व किसने किया था? तो ऑप्शन सी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था? तो आपका 1928 में बारदोली सत्याग्रह हुआ था। नेक्स्ट, कांग्रेस का वह अधिवेशन कहां पर हुआ जिसमें उसके उद्देश्य के रूप में भारत के लिए पूर्ण स्वराज प्राप्त करने का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था? इंपॉर्टेंट है, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो लाहौर अधिवेशन में। ऑप्शन डी लाहौर अधिवेशन उन्नीस और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी और इसमें पूर्ण स्वराज के प्रस्ताव को पारित किया गया था। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत के प्रथम कैबिनेट में से किसने बड़े पैमाने पर लोगों का धर्म परिवर्तन करवाया था? स्वतंत्र भारत के प्रथम कैबिनेट में किसने बड़े पैमाने पर लोगों का धर्म परिवर्तन करवाया था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। Option D. Noakhali कहाँ पर स्थित है? नोआखाली ये बांग्लादेश में है वर्तमान में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। महात्मा गांधी ने सिविल अवज्ञा के बारे में प्रेरणा किससे लिया था? तो ऑप्शन ए थारू से। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा 15 अगस्त के दिन भारत को सत्ता हस्तांतरण का आधार था। इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा 15 अगस्त के दिन भारत को सत्ता हस्तांतरण का आधार क्या था? तो ऑप्शन डी, एडमिरल माउंटबेटन के समक्ष जापानी सेना के समर्पण की वर्षगांठ थी, इसलिए 15 अगस्त का दिन चुना गया था। Option D. Next, किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग होकर एक अमूल परिवर्तनवादी आंदोलन जिसका नाम आत्मसम्मान आंदोलन था चलाने वाले कौन थे? आत्मसम्मान आंदोलन किसने चलाया था? तो option C E V Ramaswamy Naicker ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन्हें पेरियार के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, गांधी जी ने किस सिद्धांत या युक्त के माध्यम से आर्थिक असमानताओं को दूर करने का प्रयास किया था? किसके द्वारा? ऑप्शन सी न्यास धारिता सिद्धांत के द्वारा। ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नोक्त आंदोलनों में से किसमें महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में प्रयोग किया था? भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में किसमें प्रयोग किया था, किस आंदोलन में? ऑप्शन सी 1918 की अहमदाबाद वाली हड़ताल में। ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, पिछली शताब्दी में ज्योतिबा फुले के सत्यशोधक समाज ने क्या प्रयास किया था? सत्यशोधक समाज ने क्या प्रयास किया था? तो ऑप्शन ए दम्भी ब्राह्मणों तथा उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से नीची जातियों की रक्षा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में पहली बार तिरंगा फहराया गया था? पहली बार तिरंगा किस अधिवेशन में? तो ऑप्शन सी लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। ऑप्शन सी। और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने? सरोजिनी नायडू ने। Option D. सत्याग्रह की अभिव्यक्ति होती है, सत्याग्रह की अभिव्यक्ति होती है तो ऑप्शन सी असहयोग में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, किस भारतीय राजनेता ने निम्नलिखित जादुई शब्द कहे थे? कई वर्ष कई वर्ष पहले नियति के साथ हमारी भेंट हुई थी और अब समय आ रहा है कि हम अपने वायदों को पूरा करें। किसने कहा था कि कई वर्ष पहले नियति के साथ हमारी भेंट हुई थी और अब समय आ गया है कि हम अपने वायदों को पूरा करें? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, 9 अगस्त 1942 को शुरू होने वाले भारत छोड़ो आंदोलन के अलावा स्वतंत्रता सेनानियों की अन्य कौन सी सनसनीखेज कार्रवाई 9 अगस्त को की गई थी? 9 अगस्त को और क्या हुआ था? मैंने बताया था 9 अगस्त 1925 को क्या हुआ था? काकोरी गाड़ी को लूटा गया था, यानी काकोरी कांड हुआ था, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, 1934 के चटगार चटगांव शस्त्रागार छापे में निम्नलिखित में से एक शामिल नहीं था। 1930 हो गया यहाँ पे कि चटगांव शस्त्रागार छापे में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था? तो दिनेश गुप्ता नहीं शामिल थे, ऑप्शन डी। बाकी कल्पना दत्त, सूर्य सेन, प्रीतिलता वाडेकर इसमें शामिल थी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, गांधी जी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो डैश किसने रचा था? तो ऑप्शन ए नरसिंह मेहता ने, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, गांधी का अहमदाबाद सत्याग्रह किसके विरुद्ध हुआ था? अहमदाबाद सत्याग्रह किसके विरुद्ध हुआ था? तो ऑप्शन बी भारतीय मिल मालिक और गैर सरकारी कर्मचारी के विरुद्ध, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर कब हुआ था? 1918 में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वर्ष में 26 जनवरी का दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था? 26 जनवरी के दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में कब मनाया गया था? तो 1930 में पहली बार मनाया गया था, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है ये। करो या मरो का प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? करो या मरो का प्रसिद्ध नारा महात्मा गांधी जी ने दिया था। किस दौरान दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया था। नेक्स्ट, पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस 14 अगस्त को मनाया जाता है, ऑप्शन डी। यह किसने कहा था कि इस समय मध्यरात्रि होते ही जब संसार सो रहा है, भारत जीवन तथा स्वतंत्रता के लिए जाग उठा है? यह किसने कहा था कि इस समय मध्यरात्रि होते ही जब संसार सो रहा है तो भारत जीवन तथा स्वतंत्रता के लिए जाग उठा है? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए निम्नलिखित में से कौन गया था? गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने से के लिए कौन गया था? Gopal Krishna Gokhale ji, option C. Next है, सविनय अवज्ञा और करों का भुगतान न करने के लिए महात्मा गांधी को प्रेरणा किससे मिली थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन सॉरी सविनय अवज्ञा और करों का भुगतान न करने के लिए महात्मा गांधी को प्रेरणा किससे मिली थी? तो थारो से मिला था, option A Tharu. Next, cabinet mission Bharat में किस वर्ष आया था? कैबिनेट मिशन भारत में कब आया था? तो 1946 में आया था, इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन ए 1946। नमक सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? नमक सत्याग्रह 1930 में हुआ था, ऑप्शन बी।
विभाजन परिषद का अध्यक्ष कौन था? विभाजन परिषद के अध्यक्ष लॉर्ड माउंटबेटन थे। Option B. फरवरी 1928 में भारत आने वाले साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया क्योंकि, अभी मैंने बताया था क्यों किया गया था, क्योंकि इसमें कोई भारतीय नहीं था, सभी क्या थे, अंग्रेज थे। तो ऑप्शन ए, उसके सभी सदस्य अंग्रेज थे, इसलिए इसे श्वेत कमीशन कहा गया था। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? बिहार में किसान सभा की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में किसने किया था? स्वामी सहजानंद सरस्वती ने। Option B. सच्चाई के साथ मेरे प्रयोग यानी माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो ये महात्मा गांधी जी की पुस्तक है। Option C. आधुनिक भारत में स्थानीय स्वशासन का अगुआ समानता किसे माना जाता है? स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? मैंने बताया था लॉर्ड रिपन को। ऑप्शन ए, लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट है, पाकिस्तान का विचार सबसे पहले किसके मन में आया था? पाकिस्तान का विचार सबसे पहले किसके मन में आया था? तो मोहम्मद इकबाल के मन में आया था। Option A Mohammad Iqbal. Next, Mahatma Gandhi का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो ये गुजरात में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर गुजरात। बारदोली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की पदवी दी गई। बारदोली सत्याग्रह के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की पदवी किसके द्वारा दी गई थी? ध्यान रखिए वहां की महिलाओं के द्वारा दिया गया था। ठीक है, महिलाओं के द्वारा यहाँ पे दिया गया था, इसको ध्यान रखिएगा। इसमें महात्मा गांधी दिया है तो महिलाओं के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट, गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे? गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे? तो आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक मानते थे। Option B. Motilal Nehru और चितरंजन दास संस्थापक सदस्य थे। मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास किसके संस्थापक सदस्य थे? तो स्वराज पार्टी की स्थापना इन्होंने किया था जनवरी 1923 में। सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना निम्नलिखित में से की जाती है किससे? पढ़ चुके हैं बिस्मार्क, इन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। Option D. London में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किसकी चर्चा के लिए किया गया था? लंदन में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किसकी चर्चा के लिए किया गया था? ऑप्शन बी भारत का भावी प्रशासन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अच्छा, गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा था साइमन कमीशन की रिपोर्ट को कूड़े के ढेर पर फेंक देना चाहिए? किसने कहा था कि साइमन कमीशन की रिपोर्ट को कूड़े के ढेर पर फेंक देना चाहिए? तो शिव स्वामी अय्यर ने। Option B. गांधी के समाजवाद में, गांधी के समाज में, समाजवाद में क्या है आपका? राज्य अनपेक्षित है। Option B. Next है, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को कब गिरफ्तार किया गया था? 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को कब गिरफ्तार किया गया था? तो ऑपरेशन जीरो आवर के तहत 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार किया गया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इन्हें कहाँ रखा गया था? तो आगा खां पैलेस में रखा गया था। ठीक है, आगा खां पैलेस में इन्हें रखा गया था।
नेक्स्ट, मुस्लिम लीग ने किस तिथि को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस घोषित किया था? इंपॉर्टेंट है, मुस्लिम लीग ने किस तिथि को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस घोषित किया था? तो 16 अगस्त 1946 को। ऑप्शन बी 16 अगस्त 1946। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया था, क्यों किया था? तो ऑप्शन सी, वह केवल गुरुओं का कमीशन था, भारतीय प्रतिनिधित्व के बिना, इसमें कोई सदस्य भारतीय नहीं था, इसलिए। गांधी जी मानते थे कि, गांधी जी क्या मानते थे? ऑप्शन डी, परिणाम और साधन दोनों न्यायोचित होने चाहिए। ठीक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना बी आर अंबेडकर द्वारा की गई थी? तो अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था, ऑप्शन सी। कांग्रेस छोड़ने के बाद उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने अपनी अलग पार्टी बना ली जिसका नाम था, इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने जो है किस पार्टी की स्थापना, तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्होंने किया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है फॉरवर्ड ब्लॉक। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग का अपना प्रस्ताव 1920 में कहाँ आयोजित अपने अधिवेशन में किया था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है कलकत्ता अधिवेशन। और कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो लाला लाजपत राय ने किया था, लाला लाजपत राय ने किया। ध्यान रखिएगा, जो असहयोग का प्रस्ताव था किसमें जो रखा गया था सबसे पहले 1920 में, और इसे पूरी तरह से किसमें पास किया गया था? तो नागपुर अधिवेशन में पास किया गया था। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। और नागपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो वीर राघवाचारी ने किया था। नेक्स्ट है, वर्षों पहले हमने नियति के साथ एक वादा किया था और यह वह वादा पूरा करने का समय आ गया है। डैश, ये शब्द 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रात को किसने कहा था? वर्षों पहले हमने नियति के साथ एक वादा किया था और अब वह वादा पूरा करने का समय आ गया है। डैश, ये शब्द 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को की रात को जो है किसने कहा था? तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। इसके आगे के प्रश्नों को हम अगली वीडियो में कवर करेंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। ठीक है, ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.